पाठ पाँच, शब्द रचना, उपसर्ग, प्रत्यय और समास। Word formation, prefix, suffix and compound. हम पढ़ चुके हैं कि रचना के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। रूढ़ शब्द अपने मूल रूप में ही प्रयोग किए जाते हैं, जबकि यौगिक शब्दों की रचना दो शब्दों के योग से या मूल शब्दों में शब्दांश जोड़कर की जाती है। इन्हीं शब्दांशों को उपसर्ग और प्रत्यय कहा जाता है। यौगिक शब्दों की रचना तीन प्रकार से होती है। एक, उपसर्ग द्वारा। दो, प्रत्यय द्वारा। तीन, समास द्वारा। एक, उपसर्ग, प्रीफिक्स। नीचे लिखे शब्द पढ़िए। उप जमा हार बराबर उपहार। अध जमा खिला बराबर अध खिला। दुर जमा बल बराबर दुर्बल। उप जमा ग्रह बराबर उपग्रह। आपने देखा कि हार, बल, खिला और ग्रह शब्दों के आगे उप, दुर, अध और उप शब्दांश लगाने से एक नया शब्द बना है और उसके अर्थ में परिवर्तन हो गया है। कई बार शब्द के अर्थ में विशेषता भी आ जाती है। शब्द के आगे जुड़ने वाले ये शब्दांश उपसर्ग कहलाते हैं। वे शब्दांश जो शब्दों के आदि यानी कि आरंभ में जुड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन या विशेषता ला देते हैं, उपसर्ग कहलाते हैं। हिंदी में मुख्य रूप से पाँच प्रकार के उपसर्गों का प्रयोग किया जाता है। एक, संस्कृत के उपसर्ग। दो, हिंदी के उपसर्ग। तीन, अरबी फारसी के उपसर्ग। चार, संस्कृत के अव्यय। पाँच, अंग्रेज़ी के उपसर्ग। संस्कृत के उपसर्ग। उपसर्ग, अर्थगत विशेषता, शब्द रूप। अ, नहीं, अभाव, अगम, अचल, अधर्म, अजन्मा। अन, नहीं, अभाव, अनादर, अनागत, अनावश्यक। अति, अधिक, अत्यधिक, अत्याचार, अत्यंत, अतिशय। अधि, ऊपर, श्रेष्ठ, अधिनायक, अधिपति, अधिकृत, अध्यक्ष। अनु, पीछे, समान, अनुकूल, अनुक्रम, अनुकरण, अनुज। अप, बुरा, हीन, अपमान, अपशब्द, अपराध, अपहरण। अभि, सामने और अभिमान, अभियोग, अभिशाप, अभ्यास।
अव, बुरा, हीन, अवगुण, अवनति, अवसर, अवकाश। आ, तक, सहित, आचरण, आगमन, आमरण, आकार। उत, श्रेष्ठ, ऊपर, उत्तम, उत्कंठा, उत्थान, उत्पन्न। उप, पास, समान, उपमंत्री, उपसचिव, उपदेश, उपग्रह। दुर, बुरा, कठिन, दुर्व्यवस्था, दुर्वचन, दुर्जन, दुर्लभ। दुस, कठिन, दुष्कर, दुष्कर्म, दुष्चरित्र, दुस्साहस। नि, नीचे, निषेध, निवास, निषेध, निदान, निबंध। निर, बिना, निर्मल, निर्भय, निर्जन, निर्दय। निस, नहीं, रहित, निस्संदेह, निस्संतान, निष्पाप। परा, विपरीत, अनादर, पराकाष्ठा, पराजय, पराधीन, परामर्श। परि, आसपास, चारों ओर। परिक्रमा, परिचय, परिवार, परिवर्तन। प्र, अधिक, आगे, प्रखर, प्रभात, प्रचार, प्रगति। प्रति, सामने, विरुद्ध, प्रतिशोध, प्रतिध्वनि, प्रतिदिन, प्रतिकार। वि, विशेष, भिन्न, विजय, विनाश, विवाद, विराम। सम अच्छा साथ, संगम, संग्रह, संपत्ति, संशय। सु अच्छा सहज, सुलभ, सुकर्म, सुपुत्र, सुगम। स्व, अपना, स्वतंत्र, स्वराज, स्वच्छंद। हिंदी के उपसर्ग। उपसर्ग, अर्थगत विशेषता, शब्द रूप। अध, आधा, अधपका, अधखिला, अधजला, अधमरा। अन, नहीं, अभाव, अनमोल, अनजान, अनपढ़, अनहोनी। औ, निषेध, हीन, औघड़, अवगुण, औघट। उन, कम, उन्नीस, उनतीस, उनतालीस, उनचास। कु, बुरा, कुपुत्र, कुचाल, कुरूप, कुख्यात। चौ, चार, चौराहा, चौपाल, चौमासा, चौपाया। दु, बुरा, दुबला, दुकान, दुगुना, दुपहिया। नि, बिना, रहित, निकम्मा, निठल्ला, निडर। बिन, बिना, निषेध, बिन मांगा, बिन ब्याह, बिन कहे, बिन सुने। भर, ठीक, पूरा, भरपाई, भरपूर, भरपेट, भरमार। स, सहित, अच्छा, सरस, सपूत, सजल। सु, अच्छा, सुगम, सुजान, सुपुत्र, सुडौल।
अरबी फारसी के उपसर्ग। उपसर्ग अर्थगत विशेषता शब्द रूप। अल निश्चित, अलबत्ता, अलगरज, अलविदा। बे बिना, बेचैन, बेकसूर, बेचारा, बेअदब। बा सहित, बाकायदा, बाअदब, बाइज्जत। बद बुरा, बदनाम, बदबू, बदसूरत, बदकिस्मत। बिला बिना, बिला कसूर, बिला वजह, बिला नागा। कम थोड़ा, हीन, कमबख्त, कमजोर, कम उम्र, कम ख्याल। खुश अच्छा, खुश दिल, खुश मिजाज, खुशकिस्मत। गैर भिन्न, अलग, गैर सरकारी, गैर मर्द, गैर कानूनी, गैर हाजिर। दर में, दरमियान, दरअसल, दर हकीकत। ना नहीं, नाचीज, नालायक, नादान, नासमझ। ला बिना, नहीं, लाइलाज, लापरवाह, लाजवाब, लावारिस। हम समान, साथ, हम उम्र, हम शक्ल, हम जोली, हम साया। सर मुख्य, सरपंच, सरताज, सरकार। संस्कृत के अव्यय, उपसर्ग, अर्थगत विशेषता, शब्द रूप। अध नीचे, अधोलिखित, अधोगति, अधपतन। अंतः भीतरी, अंतःकरण, अंतःपुर, अंतर्यामी, अंतरात्मा। अंतर भीतरी, अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राज्यीय, अंतर्जातीय। अलम बहुत, बस, अलंकरण, अलंकार। चिर बहुत देर, चिरंजीवी, चिरकाल, चिरायु, चिरस्थायी। पुरा पुराना, पहला, पुरातत्व, पुरातन, पुराकाल। बही बाहर, बहिर्मुख, बहिष्कार, बहिर्गमन, बहिर्द्वार। सत सच्चा, सत्कर्म, सज्जन, सत्संग, सद्धर्म। पुनः फिर, पुनराभ्यास, पुनर्विचार, पुनर्निर्माण, पुनरागमन। अंग्रेजी के उपसर्ग। उपसर्ग अर्थगत विशेषता, शब्द रूप। Sub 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 inspector, sub registrar. Deputy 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 collector, deputy commissioner. Head head, headmaster, head clerk, head cashier. Half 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 pant, half plate.
Chief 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 minister, chief जज, chief cashier. General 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 store, general manager, general merchant. Assistant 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 accountant, assistant teacher. Vice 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 president, vice principal, vice captain. एक ही शब्द में प्रयुक्त दो उपसर्ग उपसर्ग, शब्द शब्द रूप निर जमा आ, करण, निराकरण, प्रति जमा उप, कार, प्रत्युपकार, अ जमा नी, यंत्रित, अनियंत्रित, अ जमा सु जमा रक्षित, असुरक्षित, अति जमा आ जमा चार, अत्याचार, सु जमा सम जमा गठित, सुसंगठित, अन जमा आ जमा शक्ति, अनासक्ति। हमने सीखा, उपसर्ग वे शब्दांश हैं जो शब्द के प्रारंभ में लगकर उसके अर्थ को परिवर्तित करके नए शब्द बनाते हैं। उपसर्गों का स्वतंत्र रूप से प्रयोग नहीं होता। हिंदी में पाँच प्रकार के उपसर्ग प्रयुक्त होते हैं। संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, अरबी फारसी के उपसर्ग, संस्कृत के अव्यय, अंग्रेज़ी के उपसर्ग। दो, प्रत्यय, सफिक्स। नीचे लिखे शब्द पढ़िए। पठ जमा अनीय बराबर पठनीय। भूल जमा अक्कड़ बराबर भुलक्कड़। कम जमा आऊ बराबर कमाऊ। पहन जमा आवा बराबर पहनावा। चिल्ला जमा आहट बराबर चिल्लाहट। आपने देखा कि कुछ शब्दांश शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में नवीनता, परिवर्तन या विशेषता ला देते हैं। इन्हें प्रत्यय कहते हैं। हम कह सकते हैं कि जो शब्दांश धातु रूप या शब्दों के अंत में लगकर नए शब्दों का निर्माण करते हैं, उन्हें प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय के भेद। प्रत्यय, कृत प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय। कृत प्रत्यय। जो प्रत्यय क्रिया के मूल धातु रूप के अंत में जुड़कर संज्ञा और विशेषणों का निर्माण करते हैं, उन्हें कृत प्रत्यय कहते हैं। जैसे थक जमा आवट बराबर थकावट, छल जमा आवा बराबर छलावा, लिख जमा आई बराबर लिखाई, भिड़ जमा अंत बराबर भिड़ंत। कृत प्रत्यय के भेद, कृत प्रत्यय कर्तृवाचक, कर्मवाचक, करणवाचक, भाववाचक, क्रियावाचक।
एक, कर्तृवाचक कृत प्रत्यय। जिस प्रत्यय से बने शब्द द्वारा कार्य करने वाले अर्थात कर्ता का बोध होता है, उसे कर्तृवाचक कृत प्रत्यय कहते हैं। जैसे कर्तृवाचक कृत प्रत्यय मूल शब्द उदाहरण, अक्कड़, भूल, भुलक्कड़, पियक्कड़, आऊ, बिक, टिक, बिकाऊ, टिकाऊ, ईया, जड़, खट, जड़िया, खटिया, ऊ, खा, कमा, खाऊ, कमाऊ, वाला, लिख, बोल, लिखने वाला, बोलने वाला, हारा, सर्व, खेवन, सर्वहारा, खेवनहारा। दो, कर्मवाचक कृत प्रत्यय। जिस प्रत्यय से बने शब्द से कर्म का बोध होता है, उसे कर्मवाचक कृत प्रत्यय कहते हैं। जैसे कर्मवाचक कृत प्रत्यय, मूल शब्द, उदाहरण, औना, बिछ, खेल, बिछौना, खिलौना, नी, ओढ़, कतर, ओढ़नी, कतरनी, ना, बचा, गवा, बचाना, गवाना। तीन, करणवाचक कृत प्रत्यय। जिस प्रत्यय से बने शब्दों से क्रिया के साधन अर्थात करण का बोध होता है, उसे करणवाचक कृत प्रत्यय कहते हैं। जैसे करणवाचक कृत प्रत्यय, मूल शब्द, उदाहरण, आ, मेल, ठेल, मेला, ठेला, ई, खेत, रेत, खेती, रेती, नी, संग, चट, संगनी, चटनी। चार, भाववाचक कृत प्रत्यय। जिस प्रत्यय से बने शब्द से भाव का बोध हो, उसे भाववाचक कृत प्रत्यय कहते हैं। जैसे भाववाचक कृत प्रत्यय, मूल शब्द, उदाहरण, अंत, रट, गढ़, रटंत, गढ़ंत, आई, सुन, लिख, सुनाई, लिखाई, आप, मिल, मिलाप, आन, उड़, चढ़, उड़ान, चढ़ान, आव, कट, चढ़, कटाव, चढ़ाव, आवा, पहन, छल, पहनावा, छलावा, आवट, थक, मिल, थकावट, मिलावट, आहट, चिल्ला, गुर्रा, चिल्लाहट, गुर्राहट, औती, कट, चुन, कटौती, चुनौती।
पाँच, क्रियावाचक कृत प्रत्यय, जिस प्रत्यय से बने शब्दों से क्रियापरक विशेषण, संज्ञा अथवा विशेष अर्थ की बोधक क्रियाएँ बनती हैं, उन्हें क्रियावाचक कृत प्रत्यय कहते हैं। जैसे क्रियावाचक कृत प्रत्यय, मूल शब्द, उदाहरण। आ, मिल, चल, मिला, चला। कर, गा, हंस, गाकर, हंसकर। ता, बोल, खोल, बोलता, खोलता। ते, हंस, बोल, हँसते, बोलते। या, रुला, मिला, रुलाया, मिलाया। तद्धित प्रत्यय। जो प्रत्यय संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या अव्यय के अंत में जुड़कर उनके अर्थ में विशेषता लाते हैं, उन्हें तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे चित्रकार बराबर चित्र जमकार, महानता बराबर महान जमता, पशुत्व बराबर पशु जमत्व, सौदागर बराबर सौदा जमा गर। उपर्युक्त शब्दों का निर्माण धातु से भिन्न शब्दों के अंत में प्रत्यय लगाने से हुआ है। अतः ये सभी तद्धित प्रत्यय से निर्मित शब्द हैं। तद्धित प्रत्यय के भेद, तद्धित प्रत्यय, अपत्यवाचक, संबंधवाचक, भाववाचक, कर्तृवाचक, लघुतावाचक, कर्मवाचक, गुणवाचक, स्त्रीलिंगवाचक, बहुवचनवाचक। एक, अपत्यवाचक। प्रत्यय, मूल शब्द, निर्मित शब्द। अ, चणक, चाणक्य। ई, मरुत, मारुति। इय, कुंती, कौन्तेय। दो, संबंधवाचक। ई, गुजरात, पंजाब, गुजराती, पंजाबी। एरा, मामा, फूफा, चाचा, ममेरा, फुफेरा, चचेरा। इक, मर्म, कर्म, मार्मिक, कार्मिक। तीन, भाववाचक। आस, खट्टा, मीठा, खटास, मिठास। आवट, लिखा, दिखा, लिखावट, दिखावट। आहट, घबरा, चिकना, घबराहट, चिकनाहट। ई, नरम, गरम, नरमी, गर्मी। पन, बच्चा, लड़का, बचपन, लड़कपन। त्व, घन, लघु, घनत्व, लघुत्व। ता, मानव, दानव, मानवता, दानवता।
चार, कर्तृवाचक। आर, सोना, लोहा, सुनार, लुहार। आरी, पूजा, जुआ, पुजारी, जुआरी। इया, सुख, रसोई, सुखिया, रसोईया। ई, जोग, रोग, जोगी, रोगी। एरा, सांप, काम, सपेरा, कमेरा। क, लेख, पाल, लेखक, पालक। कार, चित्र, पत्र, चित्रकार, पत्रकार। दार, दुकान, देना, दुकानदार, देनदार। हारा, पानी, लक्कड़, पनिहारा, लकड़हारा। वाला, गाड़ी, पान, गाड़ी वाला, पान। पाँच, लघुता वाचक। इया, लोटा, लुटिया, खटिया। ई, छोकरा, टोकरा, छोकरी, टोकरी। ड़ी, संदूक, संदूकड़ी। डा, दुख, मुख, दुखड़ा, मुखड़ा। छः क्रमवाचक। प्रत्यय, मूल शब्द, निर्मित शब्द। गुना, तीन, चार, तिगुना, चौगुना। वा, पाँच, दस, पांचवा, दसवां। सरा, दो, तीन, दूसरा, तीसरा। हरा, एक, दो, इखरा, दोहरा। सात, गुणवाचक। इक, मर्म, कर्म, मार्मिक, कार्मिक। इत, खंड, पीड़ा, खंडित, पीड़ित। य, आत्मा, राष्ट्र, आत्मीय, राष्ट्रीय। ईला, चमक, नशा, चमकीला, नशीला। मान, शक्ति, बुद्धि, शक्तिमान, बुद्धिमान। वी, तपस्या, मेधा, तपस्वी, मेधावी। ल, शीत, शीतल। लु, शंका, श्रद्धा, शंकालु, श्रद्धालु। आठ, स्त्रीलिंगवाचक। आ, बाल, शिष्य, बाला, शिष्या। आनी, सेठ, देवर, सेठानी, देवरानी। इन, माली, नाग, मालिन, नागिन। ई, मौसा, लड़का, मौसी, लड़की। नौ, बहुवचनवाचक। ए, बाला, कन्या, बालाएँ, कन्याएँ। या, गुड़िया, चुईया, गुड़िया, चुईया।
अरबी फारसी के प्रमुख तद्धित प्रत्यय आना, मेहनत, रोज, साल, जुर्म, मेहनताना, रोजाना, सालाना, जुर्माना। इयत, हैवान, इंसान, हैवानियत, इंसानियत। ई, आसमान, खून, आसमानी, खूनी। ईन, शौक, नमक, शौकीन, नमकीन। खाना, मय, तोप, दवा, मय खाना, तोपखाना, दवा खाना। खोर, आदमी, रिश्वत, आदमखोर, रिश्वतखोर। गर, बाजी, जादू, बाजीगर, जादूगर। गर्दी, आवारा, गुंड, आवारा गर्दी, गुंडागर्दी। गार, मदद, खिदमत, काम। मददगार, खिदमतगार, कामगार। गी, रवाना, मर्दाना, पेश, दीवाना। रवानगी, मर्दानगी, पेशगी, दीवानगी। गिरी, सौदा, चमचा, बाबू, दादा, सौदागिरी, चमचागिरी, बाबूगिरी, दादागिरी। ची, मशाल, तोप, खजाना, मशालची, तोपची, खजांची। दान, पान, पीक, कलम, रोशनी, पानदान, पीकदान, कमलदान, रोशनदान। दानी, मच्छर, चूहा, नमक, मच्छरदानी, चूहेदानी, नमकदानी। दार, फौज, माल, ईमान, समझ, फौजदार, मालदार, ईमानदार, समझदार। नाक, शर्म, दर्द, खौफ, खतरा, शर्मनाक, दर्दनाक, खौफनाक, खतरनाक। पोश, नकाब, मेज, तख्त, नकाबपोश, मेजपोश, तख्तपोश। बाज, धोखा, दगा, चाल, धोखेबाज, दगाबाज, चालबाज। मंद, दौलत, गरज, अक्ल, जरूरत, दौलतमंद, गरजमंद, अक्लमंद, जरूरतमंद। साज, घड़ी, जाल, जिल्द, घड़ी साज, जाल साज, जिल्द साज। विशेष कभी-कभी एक ही शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों एक साथ भी प्रयुक्त होते हैं, जैसे उपसर्ग मूल शब्द, प्रत्यय निर्मित शब्द, अनु भव, ई अनुभवी।
अप मान इत अपमानित। खुश नसीब ई खुशनसीबी। चिर स्मरण ईय चिरस्मरणीय। तत्काल ईन तत्कालीन। दुस्साहस ई दुस्साहसी। ना लायक ई नालायकी। नेक दिल ई नेक दिली। नि डर ता निडरता। निः बल ता निर्बलता। बद नाम ई बदनामी। बेइज्जत ई बेइज्जती। स्व अभिमान इनी स्वाभिमानिनी। स फल ता सफलता। सुव्यवस्था इत सुव्यवस्थित। दो प्रत्ययों का एक साथ प्रयोग। कभी-कभी दो प्रत्ययों को एक साथ प्रयुक्त किया जाता है, जैसे मूल शब्द प्रत्यय जमा प्रत्यय निर्मित शब्द। रंग ईन जमा ई रंगीनी। शीत ल जमा ता शीतलता। राष्ट्र ईय जमा ता राष्ट्रीयता। भूत इक जमा ता भौतिकता। बच्चा पन जमा आ बचपना। पी आस जमा आ प्यासा। क्षत्रिय जमत्व क्षत्रियत्व। विश्वास नीय जमता विश्वसनीयता। हमने सीखा प्रत्यय वे शब्दांश हैं जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाते हैं। धातुओं में लगने वाले प्रत्यय कृत प्रत्यय कहलाते हैं। संज्ञा, विशेषण आदि में जुड़कर नए शब्द बनाने वाले प्रत्यय तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। अनेक शब्द उपसर्ग और प्रत्यय दोनों के योग से बनते हैं। एक ही शब्द में अलग-अलग बहुत से उपसर्ग और प्रत्यय लगाकर अनेक शब्दों की रचना की जा सकती है। तीन, समास, कंपाउंड। पिछले अध्यायों में आपने पढ़ा कि उपसर्ग तथा प्रत्यय के योग से नए-नए शब्द बनाए जाते हैं। समास द्वारा भी नए शब्दों का निर्माण होता है। अब हम समास का अध्ययन करेंगे। दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से नए शब्द बनाने की क्रिया को समास कहते हैं। डाक के लिए गाड़ी, डाक गाड़ी। घोड़ों की दौड़, घुड़ दौड़। दो या दो से अधिक पदों से इस प्रकार बने शब्द समस्त पद अथवा सामासिक पद कहलाते हैं। समस्त पदों के पहले पद को पूर्व पद और बाद के पद या पदों को उत्तर पद कहते हैं।
सामासिक पदों को अलग-अलग करना और उनके आपसी संबंध को स्पष्ट करना समास विग्रह कहलाता है। विशेष, समास के दोनों या अन्य अधिक पद मिलकर एक संक्षिप्त रूप धारण कर लेते हैं। समास प्रक्रिया में बीच की विभक्तियों का लोप हो जाता है। समास होने पर जहां संधि संभव होती है, वहां नियमों के अनुसार संधि भी होती है। समास के भेद। समस्त पद जिन पदों के मेल से बनते हैं, वे समस्त पद के खंड कहलाते हैं। उन खंडों की प्रधानता के आधार पर समासों के मुख्य चार भेद हैं: अव्ययी भाव, तत्पुरुष, द्वंद्व और बहुव्रीहि। समास, अव्ययी भाव, तत्पुरुष, द्वंद्व, बहुव्रीहि। एक, अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव शब्द का अर्थ है अव्यय बन जाना। शब्द के अव्यय बनने का अर्थ है कि उसमें लिंग, वचन तथा कारक के अनुसार कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है। इसमें पहला पद प्रधान होता है। इस प्रकार बना समस्त पद भी अव्यय ही होता है, जैसे प्रति जमा एक बराबर प्रत्येक। समस्त पद विग्रह। आजन्म, जन्म से लेकर, अनजाने, बिना जाने, घर घर, प्रत्येक घर, निसंदेह, संदेह रहित, प्रतिवर्ष, प्रत्येक वर्ष, बेकाम, बिना काम के, भरपेट, पेट भरकर, यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार, यथा समय, समय के अनुसार, हाथों हाथ, हाथ ही हाथ में, आमरण, मरण तक, दिनों दिन, दिन ब दिन, निडर, डर रहित, प्रतिदिन, दिन दिन, प्रत्यक्ष, आंखों के सामने, बेखटके, बिना खटके के, यथामति, मति के अनुसार, यथाविधि, विधि के अनुसार, रातों रात, रात ही रात में, बेघर, बिना घर के। दो, तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास में उत्तर पद प्रधान होता है, इसमें पूर्व पद गौण होता है। समस्त पद का पहला पद संज्ञा या सर्वनाम होता है, जैसे रसोई के लिए घर बराबर रसोई घर। समस्त पद बनाते समय बीच की विभक्तियों का लोप हो जाता है। कभी-कभी बीच में आने वाले अनेक पदों का भी लोप हो जाता है, जैसे दही बड़ा बराबर दही में डूबा हुआ बड़ा। समस्त पद बनाते समय तीनों पद में डूबा हुआ लुप्त हो गए। तत्पुरुष समास में कर्ता और संबोधन कारक को छोड़कर जिस कारक विभक्ति का लोप होता है, उसी नाम से समस्त पद पुकारा जाता है।
एक, कर्म तत्पुरुष, जहाँ पूर्व पद में कर्म कारक की विभक्ति का लोप हो, वहाँ कर्म तत्पुरुष होता है। उदाहरण, समस्त पद, विग्रह, मरणासन्न, मरण को पहुँचा हुआ, यश प्राप्त, यश को प्राप्त हुआ, स्वर्गगत, स्वर्ग को गया हुआ, कष्ट भोगी, कष्ट को भोगने वाला, गिरह कट, गिरह को काटने वाला, काशीगत, काशी को गया, गृहगत, गृह को आया हुआ, परलोक गमन, परलोक को गमन, ग्रामगत, ग्राम को गया हुआ। दो, करण तत्पुरुष, जहाँ पूर्व पद में करण कारक की विभक्ति का लोप होता है, वहाँ करण तत्पुरुष होता है। जैसे समस्त पद विग्रह, हस्तलिखित, हस्त से लिखित, गुणयुक्त, गुण से युक्त, प्रेमातुर, प्रेम से आतुर, स्वरचित, स्व से रचित, मनमाना, मन से माना, अकाल पीड़ित, अकाल से पीड़ित, रेखांकित, रेखा से अंकित, दयार्द्र, दया से आर्द्र, मदमस्त, मद से मस्त। तीन, संप्रदान तत्पुरुष, जहाँ समास के पूर्व पद में संप्रदान कारक की विभक्ति अर्थात के लिए का लोप हो जाता है, वहाँ संप्रदान तत्पुरुष होता है। जैसे समस्त पद विग्रह, डाक गाड़ी, डाक के लिए गाड़ी, देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, गुरु दक्षिणा, गुरु के लिए दक्षिणा, प्रयोगशाला, प्रयोग के लिए शाला, यज्ञशाला, यज्ञ के लिए शाला, विद्यालय, विद्या के लिए आलय, हथकड़ी, हाथ के लिए कड़ी, देव बलि, देव के लिए बलि, पाठशाला, पाठ के लिए शाला, क्रीड़ा क्षेत्र, क्रीड़ा के लिए क्षेत्र, मार्ग व्यय, मार्ग के लिए व्यय, युद्ध भूमि, युद्ध के लिए भूमि, सत्याग्रह, सत्य के लिए आग्रह, हवन सामग्री, हवन के लिए सामग्री। चार, अपादान तत्पुरुष, जहाँ समास के पूर्व पद में अपादान कारक की विभक्ति अर्थात से पृथकता का भाव का लोप हो, वहाँ अपादान तत्पुरुष समास होता है। जैसे समस्त पद विग्रह, ऋण मुक्त, ऋण से मुक्त, धर्म विमुख, धर्म से विमुख, जीवन मुक्त, जीवन से मुक्त, कामचोर, काम से जी चुराने वाला, बुद्धिहीन, बुद्धि से हीन, गुणहीन, गुण से हीन, भय मुक्त, भय से मुक्त, जन्मांध, जन्म से अंधा, देश निकाला, देश से निकाला, पदच्युत, पद से च्युत।
शक्तिहीन, शक्ति से हीन, धनहीन, धन से हीन, लक्ष्य भ्रष्ट, लक्ष्य से भ्रष्ट, पाप मुक्त, पाप से मुक्त, पथ भ्रष्ट, पथ से भ्रष्ट, रोग मुक्त, रोग से मुक्त। पाँच, संबंध तत्पुरुष, जहाँ समास के पूर्व पद में संबंध कारक की विभक्ति का, के, की का लोप हो, वहाँ संबंध तत्पुरुष समास होता है। जैसे समस्त पद विग्रह, अमृत धारा, अमृत की धारा, प्रेम सागर, प्रेम का सागर, गंगा तट, गंगा का तट, मृत्युदंड, मृत्यु का दंड, प्रजापति, प्रजा का पति, गृह स्वामी, गृह का स्वामी, पराधीन, पर के अधीन, राजपुरुष, राजा का पुरुष, राम भक्ति, राम की भक्ति, उद्योगपति, उद्योग का पति, भारत रत्न, भारत का रत्न, गृह स्वामी, गृह का स्वामी, राजपुत्र, राजा का पुत्र, घुड़दौड़, घोड़ों की दौड़, देव मूर्ति, देव की मूर्ति, प्रसंगानुसार, प्रसंग के अनुसार, सेना नायक, सेना का नायक, लखपति, लाखों का पति। छह, अधिकरण तत्पुरुष, जहाँ अधिकरण कारक की विभक्ति में या पर का लोप होता है, वहाँ अधिकरण तत्पुरुष समास होता है। जैसे समस्त पद विग्रह, आत्मविश्वास, आत्म पर विश्वास, आप बीती, आप पर बीती, कानाफूसी, कानों में फुसफुसाहट, गृह प्रवेश, गृह में प्रवेश, जग बीती, जग पर बीती, डिब्बा बंद, डिब्बे में बंद, ध्यान मग्न, ध्यान में मग्न, लोकप्रिय, लोक में प्रिय, विचार मग्न, विचार में मग्न, सिर दर्द, सिर में दर्द, आनंद मग्न, आनंद में मग्न, कला निपुण, कला में निपुण, कार्य कुशल, कार्य में कुशल, घुड़सवार, घोड़े पर सवार, दानवीर, दान में वीर, युद्ध वीर, युद्ध में वीर, विद्या प्रवीण, विद्या में प्रवीण, शरणागत, शरण में आगत, देशाटन, देश में अटन, धर्मवीर, धर्म में वीर। एकाधिक शब्दों का लोप।
समस्त पद विग्रह, अश्रु गैस, अश्रु को लाने वाली गैस, दही बड़ा, दही में डूबा हुआ बड़ा, पर्णकुटी, पर्ण से बनी कुटी, गोबर गणेश, गोबर से बना गणेश, पंचक्की, पानी से चलने वाली चक्की, बैलगाड़ी, बैलों से खींची जाने वाली गाड़ी, मधुमक्खी, मधु का संचय करने वाली मक्खी, रेलगाड़ी, रेल पटरी पर चलने वाली गाड़ी, मालगाड़ी, माल को ढोने वाली गाड़ी, वन मानुष, वन में रहने वाला मानुष। सात, नय तत्पुरुष, जिस समस्त पद में पहला पद नकारात्मक यानी कि अभावात्मक हो, उसे नय तत्पुरुष कहते हैं। जैसे समस्त पद विग्रह, अकर्मण्य न कर्मण्य, अधीर न धीर, अनादर न आदर, अनादि न आदि, संभव न संभव, अज्ञान न ज्ञान, अजर न जर, अनहोनी न होनी, अनाथ न नाथ, अन्याय न न्याय, असत्य न सत्य, नास्तिक न आस्तिक। तत्पुरुष के भेद। तत्पुरुष समास के दो भेद हैं, कर्मधारय और द्विगु। एक, कर्मधारय समास। कर्मधारय समास में पहला पद विशेषण तथा दूसरा पद विशेष्य होता है, या एक पद उपमान और दूसरा पद उपमेय होता है। जैसे विशेषण विशेष्य कर्मधारय, समस्त पद विशेषण विशेष्य विग्रह। नीलकमल नीला कमल, नीला है जो कमल, नील गाय नीली गाय, नीली है जो गाय, नील गगन नीला गगन, नीला है जो गगन, नीलांबर नीला अंबर, नीला है जो अंबर, सज्जन सत जन, सत है जो जन, मुख्याध्यापक मुख्य अध्यापक, मुख्य है जो अध्यापक, श्वेतांबर श्वेत अंबर, श्वेत है जो अंबर, परमानंद परम आनंद, परम है जो आनंद, वीर पुरुष वीर पुरुष, वीर है जो पुरुष, महाराजा महा राजा, महान है जो राजा, प्रधानाचार्य प्रधान आचार्य, प्रधान है जो आचार्य।
उपमेय उपमान कर्मधारय, समस्त पद, उपमेय, उपमान, विग्रह। चरण कमल, चरण, कमल कमल जैसे चरण, चंद्रमुख, मुख, चंद्र चंद्र रूपी मुख, कमल नयन नयन, कमल कमल के समान नयन, विद्या धन, विद्या धन, विद्या रूपी धन, कर कमल, कर, कमल कमल रूपी कर। दो, द्विगु समास। जिस समास का पहला पद संख्यावाचक हो, उसे द्विगु समास कहते हैं। इससे समूह या समाहार का बोध होता है, जैसे समस्त पद, विग्रह, पंचवटी, पाँच वटों का समूह, चतुर्भुज, चार भुजाओं का समूह, तिराहा, तीन राहों का समूह, पंचतंत्र, पाँच तंत्रों का समूह, नवरत्न, नौ रत्नों का समूह, त्रिलोकी, तीन लोकों का समूह, त्रिवेणी, तीन वेणियों का समाहार, चौमासा, चार मासों का समाहार, अठन्नी, आठ आनों का समूह, नवग्रह, नौ ग्रहों का समूह। तीन, द्वंद्व समास, जिस समासिक शब्द के दोनों खंड प्रधान हो तथा विग्रह करने पर जिनके बीच में और अथवा या एवं लगता हो, वे द्वंद्व समास कहलाते हैं। जैसे समस्त पद, विग्रह, आशा निराशा, आशा और निराशा, काम क्रोध, काम और क्रोध, दाल भात, दाल और भात, भला बुरा, भला और बुरा, ऊंच नीच, ऊंच और नीच, जन्म मरण, जन्म और मरण, दायां बाया, दायां और बाया, यश अपयश, यश और अपयश, दुख सुख, दुख और सुख, पाप पुण्य, पाप और पुण्य, दूध दही, दूध और दही, सीताराम, सीता और राम, भूख प्यास, भूख और प्यास, माँ बाप, माँ और बाप, स्त्री पुरुष, स्त्री और पुरुष, लाभ हानि, लाभ और चार, बहुव्रीहि समास। जिस समास में कोई खंड प्रधान न हो और समस्त पद किसी अन्य की विशेषता बताए या विशेषण की भांति प्रयुक्त हो, उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। समस्त पद विग्रह। दशानन, दस हैं आनंद जिसके, अर्थात रावण। लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, अर्थात गणेश। गिरिधर, गिरी को धारण करने वाला, अर्थात श्री कृष्ण। त्रिनेत्र, तीन नेत्र हैं जिसके, शंकर। विषधर, विष को धारण करने वाले शिवजी।
नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, शिव। चक्रपाणी, चक्र है पाणी, यानी कि हाथ में जिसके, अर्थात विष्णु। चतुर्भुज, चार हैं भुजाएँ जिसकी, अर्थात विष्णु। वीणा पाणी, वीणा है पाणी, यानी कि हाथ में जिसके, अर्थात सरस्वती। श्वेतांबर, श्वेत अंबर, यानी कि श्वेत वस्त्रों वाली, अर्थात सरस्वती। संधि और समास में अंतर। संधि दो वर्णों के परस्पर मेल से होती है, इनमें विभक्ति या पद का लोप नहीं होता, जबकि समास में, जबकि समास दो या अधिक शब्दों के योग से बनता है तथा समस्त पद बनने पर विभक्ति या शब्दों का लोप हो जाता है, जैसे हिम जमा आलय बराबर हिमालय संधि, हिम का आलय बराबर हिमालय समास, रेखा जमा अंकित बराबर रेखांकित संधि, रेखा से अंकित बराबर रेखांकित समास। कर्मधारय और बहुव्रीहि में भेद। कुछ सामासिक शब्द ऐसे हैं जो कर्मधारय और बहुव्रीहि दोनों में पाए जाते हैं। इनके अंतर को समझने के लिए इनके विग्रह पर ध्यान देना होगा। कर्मधारय समास में एक पद विशेषण या उपमान और दूसरा पद विशेष्य या उपमेय होता है, जैसे कमल नयन में कमल उपमान और नयन उपमेय है। कमल जैसे नयन तथा पीतांबर में पीत विशेषण और अंबर विशेष्य है, पीला है जो अंबर। बहुव्रीहि समास में सारा पद ही विशेषण का कार्य करता है। कमल नयन, कमल जैसे नयन है जिसके, अर्थात कृष्ण या विष्णु, पीतांबर, पीत है अंबर जिसके, अर्थात कृष्ण या विष्णु। जब दोनों पदों में से कोई पद प्रधान नहीं होता तथा दोनों पदों से भिन्न कोई तीसरा अर्थ निकलता है तो बहुव्रीहि समास होता है तथा जहां दोनों शब्दों में विशेषण, विशेष्य या उपमेय, उपमान का संबंध हो तो वहां कर्मधारय समास होता है। द्विगु और बहुव्रीहि में अंतर। द्विगु समास में पहला पद संख्यावाचक विशेषण होता है और दूसरा पद उसका विशेष्य, परंतु बहुव्रीहि समास में सारा पद ही विशेषण का काम करता है। विग्रह करने पर ही इनमें अंतर पता चलता है, जैसे त्रिफला, तीन फलों का समूह, द्विगु, तीन फलों वाली औषधि, बहुव्रीहि, त्रिवेणी, तीन नदियों का समूह, द्विगु, तीन नदियों का संगम स्थल, प्रयागराज, बहुव्रीहि।
हमने सीखा, पदों को संक्षिप्त करके नए शब्द बनाने की क्रिया को समास कहते हैं। दो पदों के मेल से बनने वाले शब्द समस्त पद कहलाता है। समास के छह भेद होते हैं अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विगु, द्वंद्व और बहुव्रीहि समास। अव्ययीभाव समास में पूर्व पद अव्यय होता है और समास प्रक्रिया के बाद समस्त पद अव्यय बन जाता है। तत्पुरुष समास में उत्तर पद प्रधान होता है और विग्रह करने पर विभक्ति चिन्हों का प्रयोग होता है। कर्मधारय समास के दोनों पदों में विशेषण विशेष्य या उपमान उपमेय का संबंध होता है। द्विगु समास में पहला पद संख्यावाची विशेषण होता है। द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं। बहुव्रीहि समास में कोई तीसरा या अन्य पद प्रधान होता है।
A. Tick the correct answer.